महें सलामुदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहटाइंस मुम्रा में क्रोना संक्रमन का खत्रा कुछ ज्यादा है और लॉकडाउन में थोड़ी सी छूट मिली है और और इवन के तर्च पर दुकाने भी खुल रही हैं अगर सडकों पर आप देखेंगे तो काफी बड़ी संख्या में लोग वाहन लेकर और पैदल चलते हुए नजर आएंगे बड़ी संख्या में ऐसे लोग मिलेंगे जो बिना मास्क लगाए सडकों पर घोम रहे हैं इन्हें क्रोना वायरेस का कोई डर नहीं है आज मुम्रा प उसे मास्क पहनाया गया और क्रोना वायरेस कितनी खतरनाक बिमारी है इसके बारे में भी जानकारी दी गई वहीं कुछ लोग ऐसे भी हैं जो इस बिमारी को हलके में ले रहे हैं और उनका ये भी कहना है कि कुछ नहीं है मगर जब इसकी चपेट में आ जाते हैं तब समझ में आता है कि कुरोना वाइरस है या नहीं है मुम्रा पुलिस ने सड़कों पर बिना मास्क लगा कर चलने वालों को मास्क पहनाया और दुबारा उन्हें बिना मास्क के घर से निकलने के लिए मना किया है पुलिस की तरफ से ये देख रहे थी कि लोग बाहर ना निकले लोगों में संक्रमनिस वाइरस कोरोना वाइरस का ना पड़े और लोग अपने घरों में सुरक्षित रहे हैं यह हम लोग देख रहे थे लोग डाउन के दरा लागिन अभी लोग डाउन खुल रहा है और सबसे महत्वपुर्ण बाद है कि आप जब भी बाहर निकलो तो मुझे मास्ट होना चाहिए यह सभी जगह से सभी डिपार्टमेंट से सभी गवर्मेंट की तरफ से आप लोगों को बता जा रहा है फिर भी यहां पर मुम्रा में इतने कैसे बढ़ने के बाद भी लोगों में उसका जड़ादा ये नहीं इस एक प्ब्र께 नहीं आ रहा है लोगों को समझ में नहीं रहा है बिना मास्क के लोग घूम रहे उनको समझा रहा है कि मास्क पहना कितना ज़रूरिये आपकी से दिक के लिए और दून की सिवेंद renewed रहेंके उनके उपर कार आखे रहेंगे हम पूलिस की तरफ से उनको मास्क भी दे रहें लोगों में जागरूपता पहने मास्क पहना कितना जरूरी है और मास्क पहनने के फाइदे कितने हैं इसके लिए कारूआ चलें ताजा तकिन खबरों के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और विल आइकॉन दबाना ना भूले अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें